का स्वागत अभिनंदन है। आज हम लोग पढ़ेंगे बिहार बोर्ड कक्षा नवम में पढ़ी जाने वाली संस्कृत की पाठ्य पुस्तक Piyusham प्रथम भाग के सप्तमः पाठ, पाठ सात, जिसका शीर्षक है ज्ञानम भारः क्रियाम बिना, क्रिया के बिना ज्ञान भार स्वरूप है। इस पाठ का हम आप लोगों को अध्ययन करा दिए हैं। अब हमारा प्रयास है कि हम लोग Piyusham प्रथम भाग में जितने भी पाठ हैं सभी पाठों को पढ़ लिए हैं, अध्ययन कर लिए हैं, उसका हिंदी अर्थ जान लिए हैं। अब इसमें जो अभ्यास कार्य है, जो भी मौखिक अभ्यास है, प्रश्न उत्तर है या लिखित है, उसको हम आपको अच्छी तरह से समझा दें ताकि आपके परीक्षा में कहीं कोई दिक्कत न हो। ऑब्जेक्टिव भी इसी से आता है। ऐसे हम अलग से भी प्रयास करेंगे कि आपके लिए ऑब्जेक्टिव बना दें और दे दें, लेकिन यदि इस अभ्यास कार्य को आप आरंभ से लेकर के अंत तक देख लेते हैं तो मुझे उम्मीद ही नहीं, विश्वास है कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस इस पाठ से आएंगे वो आपके छूटेंगे नहीं। तो आइए हम अध्ययन करते हैं। और सबसे पहले इस पाठ का क्या है, मौखिक अभ्यास है। मौखिक अभ्यास में पहला प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तरम एक पदेन वदत। नीचे लिखे गए प्रश्नों के उत्तर एक पद द्वारा बोलें, यानी एक शब्द में बोलें। तो हम लोग तो यहाँ लिखने का काम मैंने किया है। क प्रश्न है हमारा, तेषां त्रयः केन व्यापादिताः। तेषां त्रयः केन व्यापादिताः, उन तीनों को किसके द्वारा मारा गया। तेषां त्रयः केन व्यापादिताः, उन तीनों को किसके द्वारा मारा गया। तो उत्तर क्या हो जाएगा, सिंहेन, सिंह के द्वारा। ख प्रश्न है, तेषां त्रयः शास्त्र पारंगताः किंतु कीदृशाः आसन। वे तीनों शास्त्रों में पारंगत थे किंतु कैसे थे। तो उत्तर हमारा क्या हो जाएगा, बुद्धिरहिताः। एक पद में उत्तर दे दिए हम, इसका उत्तर क्या हो गया, बुद्धिरहिताः। परीक्षा में भी ये ध्यान रखना हमें हमेशा कि एक पद में जब कह रहा हो उत्तर लिखने के लिए तो हम एक पद में ही लिखें, एक वाक्य में नहीं लिखें। ग प्रश्न है हमारा, प्रथमः युवकः किम अकरोत्। पहला युवक क्या किया, पहला युवक क्या किया। तो उत्तर हमारा हो जाएगा अस्थि संचय। अस्थि मीन्स होता है हड्डी, और संचय मीन्स एकत्रित करना, यानी हड्डियों को क्या किया, एकत्रित किया। घ प्रश्न है हमारा, चर्म मांस रुधिरम केन संयोजितम। चमड़ा, मांस और खून किसके द्वारा डाला गया। तो उत्तर होगा हमारा द्वितीयेन, जो दूसरा था उसके द्वारा। अंग प्रश्न है, चतुर्थः वृक्षात अवतीर्य कुत्र गतः। चौथा वृक्ष से यानी पेड़ से उतर करके कहाँ गया। तो हमारा उत्तर हो जाएगा गृहम, यानी घर गया।
प्रश्न दो है हमारा कि अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तरम एक वाक्येन वदत। नीचे लिखे गए प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए। क प्रश्न है हमारा, अयम निजः परः वाइति कस्य गणना भवति। अयम निजः यह अपना है वह दूसरे का है, ऐसी गणना किसके द्वारा होती है? तो हम एक वाक्य में इंस्ट्रक्शन है तो एक वाक्य में उत्तर लिखेंगे। क्या लिख देंगे? अयम निजः परः वाइति इति लघुचेतसाम गणना भवति। यह अपना है वह दूसरे का है, ऐसी गिनती ऐसी गणना छोटे हृदय वाले लोगों का होता है। ख प्रश्न है हमारा, विद्यायाः का उत्तमा, यानी विद्या से उत्तम क्या है? तो उत्तर हो जाएगा हमारा विद्यायाः बुद्धि उत्तमा, यानी विद्या से बुद्धि उत्तम है। ग प्रश्न है हमारा, त्रयो अपि केन व्यापादिताः, उन तीनों को किसके द्वारा मारा गया? तो उत्तर हम लिख देंगे त्रयो अपि सिंहेन व्यापादिताः, उन वे तीनों सिंह के द्वारा मारे गए। घ प्रश्न है हमारा, मार्गाश्रितैः तैः अटव्याम कहानि दृष्टानि। रास मार्गाश्रित रास्ते में जंगल में उन दो लोगों के द्वारा क्या देखा गया? तो उत्तर लिखेंगे मार्गाश्रितैः तैः अटव्याम अस्थिनि दृष्टानि, रास्ते में जाते हुए वन में उन लोगों ने हड्डियां देखा। अगला प्रश्न है, किम सिंह वन्य पशु अस्ति, क्या सिंह वन्य पशु है? तो हमारा उत्तर हम लिखेंगे आम, सिंह वन्य पशु अस्ति। हाँ, सिंह जो है वन्य पशु है। ऐसे भी सिंह क्या है, जंगली जानवर है ना, वन्य पशु है। अब इसके बाद हमारा अभ्यास का आ जाता है लिखित। अभी तक मौखिक अभ्यास चल रहा था इस पाठ का। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, कर लिए हैं कोई बात नहीं है, और अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि हमारे बच्चे संस्कृत अध्ययन में, संस्कृत पढ़ने में उनकी रुचि जागृत हो और वह संस्कृत में अच्छा करें। पहला प्रश्न है लिखित अभ्यास का कि संधि विच्छेदम कुरुत, संधि विच्छेद करें। एकस्तु, एकस्तु का विच्छेद क्या हो जाएगा? एकः धन तु। मित्रय मंत्रितम, तो इसका विच्छेद क्या होगा? मित्रय धन मंत्रितम। भविष्यतेति, विच्छेद होगा भविष्यति धन एति। मार्गाश्रितैः, तो मार्गधन आश्रितैः। ततश्च, क्या हो जाएगा? ततः धन च। हमारे साथ आप भी उच्चारण करें, उच्चारण करने का प्रयास करें ताकि आप भी शुद्ध शुद्ध पढ़ पाएँ। यावत जीवनम, यावत जीवनम का क्या हो जाएगा? संधि विच्छेद हो जाएगा यावत धन जीवनम।
दूसरा प्रश्न है इसमें का समास विग्रहम कुरुत, समास का विग्रह करें तो क्या हो जाएगा? बुद्धिहीनाः। सामासिक विग्रह इसका क्या हो जाएगा? बुद्धयाहीनाः, यानी बुद्धि से हीन। और कौन समास हो गया इसमें? तृतीया तत्पुरुष समास। देशांतरम, देशांतर माने अन्य देशः, अन्य देशः, और यह हो जाएगा कर्मधारय समास। फिर शब्द है हमारा अर्थोपार्जना, सामासिक विग्रह हो जाएगा अर्थस्य उपार्जना, और यहाँ समास हो रहा है षष्ठी तत्पुरुष। इसके बाद पद है उदार चरितः, सामासिक विग्रह क्या हो जाएगा? उदारम चरितः यस्य सः, बहुव्रीहि समास। अस्थि संचयः, तो इसका सामासिक विग्रह हो जाएगा अस्थिनाम संचयः, षष्ठी तत्पुरुष समास। सजीवः, जीवेन सह वर्तमानः, ध्यान रखेंगे, पूछता भी है परीक्षाओं में बार बार पूछता है सजीव का सामासिक विग्रह करें, या पूछ देता है कि सजीव में कौन समास है, तो सजीव का क्या हो जाएगा? जीवेन सह वर्तमानः, सहार्थ बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास है। और तीसरा हो गया प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत, यानी प्रकृति और प्रत्यय अलग अलग करके लिखिए। प्रकृति समझते ही हम लोग, जो भी शब्द हैं या धातु हैं वही क्या है? प्रकृति है। उनके बाद जो लगता है वह प्रत्यय है, और उनसे जो निष्पन्न शब्द होता है वही पद है। मूढ़, मूढ़ का क्या हो जाएगा? मोह धन कत, मोह में जब कत प्रत्यय लगेगा तो बन जाएगा मूढ़। करतुम, क्री धातु में तुमुन प्रत्यय लगेगा, क्री धन तुमुन से क्या बन जाएगा? करतुम। अवतीर्य, अव उपसर्ग पूर्वक त्रिधातु में ल्यप प्रत्यय लगेगा तो क्या बन जाएगा? अवतीर्य। एकत्र, एकत्र का हो जाएगा एक में जब त्रल प्रत्यय लगेगा, एक धन त्रल आप लिखेंगे, एक में जब त्रल प्रत्यय लगेगा तो बन जाएगा एकत्र। अभिहितम, अभिहितम का हो जाएगा अभिधन धा धन कत, यानी अभि उपसर्ग पूर्वक धा धातु में जब कत प्रत्यय लगेगा तो बन जाएगा अभिहितम। आश्रितः, आ उपसर्ग पूर्वक श्री धातु में कत प्रत्यय लगेगा तो बनेगा आश्रितः। इसके बाद हम आ गए प्रश्न संख्या चार पर, और ये लिखता है संस्कृत भाषया अनुवादम कुरुत, यानी संस्कृत भाषा में अनुवाद करें। क है यहाँ कि किसी गांव में चार युवक रहते थे, किसी गांव में चार युवक रहते थे। किसी गांव में का क्या लिख देंगे? कस्मिंसित ग्रामे, किसी कस्मिंसित गांव में, है ना, सप्तमी भक्ति लगी है, अधिकरण कारक का चिन्ह है यहाँ में, और अधिकरण कारक में कौन विभक्ति होती है? सप्तमी। और ग्राम में बालक में लगेगा तो बालके, ग्राम में लगेगा तो ग्रामे, कस्मिंसित ग्रामे। चार है तो हो गया चत्वारः, युवक का युवानः, रहते थे निवसन्ति स्म, इस प्रकार बनाएंगे। कस्मिंसित ग्रामे चत्वारः युवानः निवसन्ति स्म।
ख है वे परस्पर मित्र भाव से रहते थे, तो हो जाएगा ते परस्परम मित्र भावेन निवसन्ति स्म। ग है अर्थोपार्जन के लिए वे दूसरे देश गए, तो क्या बना देंगे? अर्थोपार्जन के लिए ना, चतुर्थी हो गया ना, अर्थोपार्जनाय ते दूसरे देश का क्या हो गया? देशांतरम गतः, अर्थोपार्जनाय ते देशांतरम गतः। घ है उन्होंने एक स्थान पर अस्थियां देखी, उन्होंने ते एकस्मिन् स्थाने, ते एकस्मिन् स्थाने अस्थिनि अपश्यन्। और अंग है हमारा वे अस्थियां एक सिंह की थी, एतानि अस्थिनि एकस्य सिंहस्य आसन, वे अस्थियां एक सिंह की थी, एतानि अस्थिनि एकस्य सिंहस्य आसन। फिर हम आ गए प्रश्न संख्या पाँच में, और ये लिखता है कि अधोलिखितेषु कुष्ठ पदेन समुचितेन रिक्त स्थानां पूरयत, यानी नीचे लिखे गए कोष्ठक पद से उचित पद को लेकर के रिक्त स्थान को पूरा कीजिए। यहाँ ऑप्शन दिया है, जैसे यहाँ लिखा कदाचित तैह, रिक्त स्थान दे के लिख दिया मंत्रितम, और तीन ऑप्शन दिया विप्रय साधुवे मित्रय, तो यहाँ क्या भर देंगे हम? मित्रय, कदाचित तैह मित्रैः मंत्रितम। राज परिग्रह रिक्त स्थान दे दिया विना न लभ्यते, तो यहाँ विद्याम लिख देंगे, विद्याम विना न लभ्यते। उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, तो रिक्त स्थान में क्या हो जाएगा? उदार हो जाएगा। त्रयो अपि सिंहेन व्यापादिता, रिक्त स्थान में सिंहेन भर देंगे घ में। अंग कहता है तृतीय पुरुषः सुबुद्धिना वारितः, और अंग में क्या हो जाएगा? वारितः। तो इस प्रकार से हम लोगों ने इस सप्तमः पाठ, जो जिस पाठ का हम लोग अध्ययन कर रहे हैं, ज्ञानम भारः क्रियाम बिना पाठ सात, उसके हम अभ्यास कार्य का अध्ययन कर लिए। यदि आपको अच्छा लगा अवश्य लाइक करें और अपने मित्रों को भी शेयर करें, वह भी पढ़ें, आगे बढ़ें। बहुत बहुत धन्यवाद।